स्वागत है एक और शानदार वीडियो में। आप देख रहे हैं आपका प्यारा चैनल CHO Academy. दोस्तों यूपी CHO 5505 vacancy को लेकर शानदार अपडेट है। जैसा आप सभी को पता है यूपी एनएचएम की हर एक अपडेट आप लोगों को टाइम टू टाइम प्रोवाइड करवाते आ रहे हैं, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। दोस्तों हम जानेंगे कि यूपी CHO 5505 जो वैकेंसी थी सभी का ट्रेनिंग के लिए यहाँ पे बुला लिया गया है, सभी के पास मैसेज आ गया है, ऐसा सुनने में आया है। जितने भी कैंडिडेट्स हमारे चैनल के साथ जुड़े हुए हैं, CHO Academy परिवार में जुड़े हुए हैं, सभी का यहाँ पे कमेंट्स आ चुका है कि सर हमारे को व्हाट्सएप ग्रुप के तहत ऐड कर लिया गया है और ट्रेनिंग के लिए यहाँ पे बुला लिया गया है, ट्रेनिंग स्टार्ट हो गई है। सभी कैंडिडेट्स को CHO Academy चैनल के परिवार के माध्यम से बधाई हो। जितने भी कैंडिडेट्स का यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है वो ट्रेनिंग के लिए बुलाया गया है <clears throat> और चैनल के साथ कंटिन्यू बने रहिएगा आगे आने वाली हर एक वैकेंसी के अपडेट्स जानने के लिए। और सेकंड नंबर पॉइंट हमारा यहाँ पे रहने वाला है कि जिसके पास कॉल नहीं आया है वो कैंडिडेट यहाँ पे अब क्या करें, क्योंकि बहुत सारे अदर स्टेट वाले कैंडिडेट हैं जिनके पास कॉल नहीं आया है। कॉल उनके पास इसलिए नहीं आया है क्योंकि उनके पास स्लिप था ओनली, और किसी किसी के पास स्लिप नहीं था। तो जिनके पास स्लिप नहीं था उनको वैसे ऑलरेडी बाहर कर दिए गए हैं, और जिनके पास ओनली स्लिप था, वैलिड रजिस्ट्रेशन नहीं था यूपी का, तो वो कैंडिडेट पे यहाँ पर बाहर हो गए हैं। हमारा नेक्स्ट यहाँ पे पॉइंट रहने वाला है कि वेटिंग में ओबीसी और जनरल सभी का सिलेक्शन कैसे होगा, क्योंकि अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं। यहाँ पे सुनने में ऐसे भी आया था कि बहुत ज़्यादा कैंडिडेट अदर स्टेट वाले कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स के लिए यहाँ पे डीवी करवाया था, लेकिन वो कैंडिडेट अब यहाँ पे बाहर हो चुके हैं। नब्बे प्रतिशत कैंडिडेट हैं अदर स्टेट के, वो बाहर हो चुके हैं। ओनली रजिस्ट्रेशन को लेकर, कास्ट सर्टिफिकेट को लेकर बहुत सारे यहाँ पे अपडेट्स था और कोविड एक्सपीरियंस को लेकर तमाम ऐसी बातें थी जिनको लेकर जो अदर स्टेट वाले कैंडिडेट हैं वो वैकेंसी से बाहर हो चुके हैं। जो यूपी CHO 5505 की जो रेस थी उस रेस की दौड़ से बाहर हो चुके हैं। तो यूपी वाले जो जितने भी कैंडिडेट्स हैं यहाँ पे, जनरल वाले कैंडिडेट हैं, ओबीसी वाले और ओबीसी वाले वो कैंडिडेट जिनको कास्ट सर्टिफिकेट को लेकर बाहर कर दिया गया था, रिजेक्ट कर दिया गया था, अब उनका यहाँ पे waiting list में आने का पूरा पूरा चांस है। तो सारे जितने भी अपने डॉक्यूमेंट्स हैं वो बनवा लें और एफिडेविट बनवा सकते हैं। कास्ट सर्टिफिकेट है वो बार बार आप लोगों को मैं रिपीट कर रहा हूँ, अपने फादर साइड का बनवा लें, अभी भी टाइम है, क्योंकि waiting list है वो दिसंबर के एंड तक आने वाली है। और सेकंड जो waiting list आएगी वो आपका चार या पाँच महीने बाद, जैसे ही ये चार महीने का ट्रेनिंग सेशन ख़त्म हो जाएगा उसके बाद आपका waiting list आपको देखने को मिलेगी। मई और जून के अंदर आपको सेकंड waiting list देखने को मिल जाएगी। waiting list से रिलेटेड आप लोगों को मैंने ऑलरेडी बता दिया है।
और दोस्तों आपको बताना चाहूँगा जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो किस तरीके का बनवाना है, इस तरीके से पेज आएगा, आया हुआ है। आप लोग जो ई मित्र है या फिर साइबर कैफे कहीं से भी आप अपना कास्ट सर्टिफिकेट का ये प्रिंट है वो निकलवा सकते हैं, इसको फिल कर सकते हैं। अपना पूरा इसमें बायोडाटा आपको भरना है अपने फादर साइड का, देन उसके बाद में लास्ट में आपका पूरा हस्ताक्षर, पूरा नाम, पदनाम और जिला अधिकारी है जो तहसील का, वहाँ से आपको मजिस्ट्रेट का सभी का यहाँ पे साइन करवा के अटेस्टेड करके और ये सबमिट करना है और आपका ये जाति प्रमाण पत्र अपने फादर साइड्स का इस तरीके से बन जाएगा। तो सभी कैंडिडेट हैं इस वीडियो को शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने जितने भी फ्रेंड्स हैं जिन्होंने डीवी के दौरान बाहर निकाला है उन कैंडिडेट, तमाम कैंडिडेट को प्लीज़ शेयर कीजिएगा ताकि वो कैंडिडेट्स भी इस वीडियो को देख सकें, जानकारी ले सकें और अपना जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो बना सकें। क्योंकि दोस्तों आपको बीच में यहाँ पे बताना चाहूँगा कि जो अभी हाल ही में यूपी एनएचएम की तरफ से स्टाफ नर्स की एएनएम की और जो वैकेंसी निकाली गई है सत्रह हज़ार पोस्ट, इसमें भी जो कास्ट सर्टिफिकेट को लेकर इश्यू है कैंडिडेट के सामने, मैंने ऑलरेडी वीडियो में बता दिया है, लाइव सेशन में आ चुके हैं, उसके दौरान भी आप लोगों को बता दिया है। उसके बावजूद भी कैंडिडेट के बहुत सारे मैसेज आ रहे हैं, पता नहीं उनके दिमाग में ऐसी बातें क्यों नहीं घुस रही हैं। बार बार यही रिपीट कर रहे हैं कि पॉइंट नंबर छः में देखो यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि in case of female candidate the valid caste certificate issue from father side will be treated valid. Father side का ही वैलिड माना जाएगा, अन्यथा आप रिजेक्ट कर दिए जाएंगे। बार बार बोला हुआ है, उसके बावजूद भी आप पूछ रहे हैं कि हमारे हस्बैंड साइड का है, फादर साइड का नहीं है, चलेगा कि नहीं चलेगा। तमाम ऐसी बातें आप लोगों को बिल्कुल अच्छे से बता दी गई है, वीडियो के माध्यम से बता दिया है, लाइव सेशन में आप आकर आप लोगों को सारी डिटेल में बता दी है, उसके बावजूद भी आप कमेंट कर रहे हैं। और जैसा आपने पिछला CHO का फार्म भरा था उसी हिसाब से अगर ये फार्म भरोगे तो रिजेक्ट कर दिए जाओगे। पहले आप लोगों को मैंने बता दिया है, अब आप लोगों के ऊपर है आप किस प्रकार से अपना जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो बनाओगे। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है जो CHO academy चैनल है वो सारी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए यहाँ पे क्वेश्चन पेपर हैं ओल्ड प्रीवियस ईयर के, वो डालते रहते हैं, तो इस पे भी आप देख सकते हैं। एम्स से रिलेटेड है, P G I, B H U, S I S C, जितने भी कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स हो या फिर स्टाफ नर्स के, नर्सिंग ऑफिसर के, आपको हर एक टाइप के यहाँ पे क्वेश्चन पेपर मिल जाएंगे। आप लोगों को दिखाना चाहूँगा कि जो यूपी एनएचएम की तरफ से CHO के जितने भी अपडेट्स हैं वो आप लोगों को यहाँ पे आप देख सकते हैं। सारे अपडेट्स मैंने डाले हुए हैं, जहाँ से वैकेंसी निकली थी रिक्रूटमेंट से लेकर एंड तक, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन है, waiting list है, कितनी waiting list रहने वाली है, किस किस कैंडिडेट को कोविड एक्सपीरियंस में दिक्कत है, कास्ट सर्टिफिकेट को दिक्कत है, किस प्रकार से कास्ट सर्टिफिकेट है वो आप लोग बनवा सकते हैं। सारा हर एक एक वीडियो मेरा यहाँ पे इजीली डाला हुआ है, आप लोग देख सकते हैं आपकी सहूलियत के लिए, और अपने दोस्त को भी शेयर कर सकते हैं। जो grievance portal open हुआ था उसको लेकर भी मैंने अलग से वीडियो बनाया था, जिसमें आप देख सकते हैं cut off है वो उसको देख सकते हैं कितनी cut off रहने वाली है, waiting list है वो कितने आने वाली है। हर एक वीडियो मैंने अच्छी तरीके से डाला हुआ है। तो जिन कैंडिडेट ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक कर दें। और बेल आइकन जो आ, उसको ऑल नोटिफिकेशन में प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे ही हम कुछ नोटिफिकेशन डालें आ, हमारे कैंडिडेट्स के लिए तो सभी कैंडिडेट के पास टाइमली वो मैसेज पहुंच सके। तो बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पे प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर एक वैकेंसी के अपडेट, हर रिजल्ट के अपडेट आप लोगों तक जल्द से जल्द है वो पहुँच सके। और जैसा कि दोस्तों लास्ट में बताना चाहूँगा आप लोगों को जो अभी हाल ही में एक दो दिन पहले यहाँ पर जो यूपी एनएचएम की तरफ से स्टाफ नर्स की, एएनएम की, लैब टेक्नीशियन की और फार्मासिस्ट की जितनी भी वैकेंसी निकली है, सभी वैकेंसी के लिए जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो अपने हस्बैंड साइड का यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट मांगा गया है और उसमें जो टाइम मेंशन किया गया है उस टाइम के अकॉर्डिंगली आप अपना कास्ट सर्टिफिकेट है वो जल्दी से बनवा लें, क्योंकि बहुत बड़ी वैकेंसी है, इंक्रीज़ भी की की जा सकती है पोस्ट को और घटाया भी जा सकता है। तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं कि जो सबसे पहले नोटिफिकेशन है वो एएनएम स्टाफ नर्स जो वैकेंसी निकली थी उस वैकेंसी को लेकर निकाला गया और जो सेकंड वाला यहाँ पे नोटिफिकेशन है वो उसमें चेंजमेंट किया गया था। क्या चेंजमेंट किया गया था, जिसमें अपना ओबीसी और जो ईडब्ल्यूएस कास्ट सर्टिफिकेट है उसको लेकर अलग से यूपी एनएचएम ने ऑलरेडी ही नोटिस निकाल दिया है कि वो कब तक का होना चाहिए, वैलिड है वो कब तक का माना जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दौरान। तो वो कास्ट सर्टिफिकेट मैं आप लोगों को हर एक वीडियो में आप लोगों को आ, सूचना देता हूँ, बताता हूँ, आप लोग मानते नहीं हैं और लास्ट में वीडियो डालने के बाद भी आप मैसेज करते हैं कि सर हमारा है वो जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो हस्बैंड साइड का ही है, क्या वो चलेगा कि नहीं चलेगा। आप लोगों को भैया कितनी बार बोल दिया है कि जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो प्लीज़ फादर साइड का ही मान्य होगा, क्योंकि जो नोटिस निकाला गया है उसमें साफ साफ और रिक्रूटमेंट में क्लियरली लिखा हुआ है, मेंशन है कि जो कास्ट सर्टिफिकेट बनेगा आपका इस वैकेंसी के लिए वो फादर साइड का ही यहाँ पे ट्रीटेड वैलिड किया जाएगा। तो प्लीज़ अभी तक नहीं बनवाया है तो फार्म की जो लास्ट डेट है वो 12 दिसंबर है। 12 दिसंबर में अभी आपके पास 10 दिन और शेष हैं और 10 दिन के अंदर इसमें एक दिन का टाइम लगता है कास्ट सर्टिफिकेट बनवाने में, दो दिन का टाइम लग जाएगा। और कास्ट सर्टिफिकेट मैं आप लोगों को यही सजेस्ट करूंगा कि सबसे पहले आप अपना कास्ट सर्टिफिकेट बनवाइए और उसके बाद जो फॉर्म है वो अपना फिलअप करिए। जो भी स्टाफ नर्स का हो, एएनएम का हो, लैब टेक्नीशियन हो, फार्मासिस्ट हो, जो भी पोस्ट का हो, वो अपना कास्ट सर्टिफिकेट बनाने के बाद ही आप फॉर्म है वो फिलअप करें, अगर आपको बेनिफिट लेना है सर्टिफिकेट का तो। नहीं तो आप ना बनवाएं, जैसा है वैसा आपको जनरल में काउंट कर लिया जाएगा और इस हिसाब से आपकी मेरिट बनेगी, उस हिसाब से waiting list जो आएगी वो उस हिसाब से आएगी, उसका सारा क्राइटेरिया आपका बिल्कुल चेंज हो जाएगा, सिलेक्शन प्रोसीजर वो बिल्कुल चेंज हो जाएगा। बाकी जो भी अगर यूपी एनएचएम जो वैकेंसी है या फिर जो कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर है उसके रिगार्डिंग अगर कोई भी आप लोगों को दिक्कत है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं, बिल्कुल आपको रिप्लाई दिया जाएगा। और ज़्यादा एक्सप्लेन में आप जाना चाहो तो हमारा लाइव सेशन चला हुआ है ऑलरेडी, दो चैनल्स हैं CHO Academy नाम से ही, दोनों चैनल पर लाइव सेशन चला हुआ है, वहाँ पर आप वीडियो को देख सकते हैं। और बिल्कुल एक डेढ़ घंटे का वीडियो है, सारा अच्छी तरीके से उसमें समझाया गया है, तो वो आप लोग देख सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, न्यू वीडियो के साथ फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।